बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Saudi Arabia से लाइव हूँ आपके साथ। मैं आपको भाई एक मैं एक यार बात अभी मैं देख भी रहा था, खुद से भी सोच रहा था, मैंने बोला आप भाई के साथ भी शेयर करता चलूँ। हालांकि मैं एक तफसील के साथ इसके ऊपर वीडियो शेयर कर चुका हूँ पहले ही आपके साथ। बात यह है भाई कि आपको पता ही St December से Flights open हो चुकी हैं, आपके इकामे छुट्टी तीस नवंबर तक है। उसके बाद आप खुद से अपने इकामे वगैरह बढ़ाएंगे और Saudi Arabia आ सकेंगे, वरना आपके इकामे और छुट्टी Saudi गवर्नमेंट ने अभी तो नहीं बढ़ाए हैं। अभी तीन माह के इकामे का जो सिस्टम है इंशाअल्लाह ताला वो भी आपके साथ मैं मुकम्मल डिटेल के साथ एक वीडियो, यानी कि अब पहले आपको बता चुका हूँ मैं इस वीडियो में, लेकिन मुकम्मल तफसील के साथ किसी मकतब से पूछ कर रेट क्या है कन्फर्म वो आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला जल्द मैं एक वीडियो में। बहरहाल इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप तो भाई तीस नवंबर तक अपना Iqama मजीद आगे बढ़ा सकते हैं, जी बिल्कुल बढ़ा सकते हैं। अभी होगा क्या, आप तीस नवंबर तक अगर तो अपना Iqama बढ़ा लें आगे तो फिर तो बेस्ट है। अगर आप तीस नवंबर तक अपना Iqama नहीं बढ़ाते हैं, अपनी छुट्टी नहीं बढ़ाते हैं, तो फिर होगा क्या, फिर भाई St December हो जाएगी। अभी बात मेरी सोचिएगा थोड़ा, मैं आपको समझाने लगा हूँ। जब St December हो जाएगी तो फिर आपका Iqama हो जाएगा एक्सपायर। एक्सपायर Iqama जब रीन्यू किया जाता है तो उसके ऊपर भाई पाँच सौ रियाल का फ़ाइन होता है, ठीक है। और फर्स्ट टाइम, अगर सेकंड टाइम आपका Iqama एक्सपायर हुआ तो एक हज़ार रियाल का फ़ाइन है, और अगर थर्ड टाइम आपका Iqama एक्सपायर हो चुका है तो आपका Iqama ही रीन्यू नहीं, रीन्यू नहीं होगा। अगर आपका Iqama भाई पहले एक्सपायर हो चुका है तो तीस नवंबर तक अपना Iqama तीन माह के लिए ही तजदीद करवाएं, साथ में अपनी छुट्टी बढ़ाएं, किसी दोस्त को बोलकर बोलकर या किसी मकतब वाले से बात करें, यानी कि आपका जो कफील वगैरह है या आपकी कंपनी में जो कोई भी बंदा है उससे बोलकर बातचीत करके आप अपना Iqama और छुट्टी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। ये तीस नवंबर तक कर लें। अगर आप तीस नवंबर तक अपना Iqama और छुट्टी नहीं बढ़ाते हैं और उसके बाद आपको भाई साथ में फ़ाइन लग जाएगा। और अगर आपके पहले से दो दफ़ा Iqama एक्सपायर हो चुका है, यानी कि आप अपना Iqama दो दफ़ा पहले से ही लेट यानी कि लगा चुके हैं, तो फिर आपका Iqama भी नहीं लगेगा।